हेलो फ्रेंड्स, आप कभी इस तरीके से पूड़ी तले हैं? नहीं तो आज देखिए तलकर फ्रेंड्स चौंक जाएंगे आप। कुछ ऐसे ऐसे टिप्स लेकर आए हूँ जिसे आप फॉलो करते हैं, समय की बचत होता है, साथ में आपकी पैसे की भी बचत हो जाती है। फ्रीजर में आप इस तरीके से तेल डाल कर देखिए, घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा, ढेर सारी बिजली की भी बचत आपका होगा फ्रेंड्स। तो घर और kitchen के काम कुछ ऐसे होते हैं जिसे हमें tips and tricks से करते हैं तो घंटों का काम मिनटों में हो जाता है और ढेर सारी बचत तो हो ही जाती है फ्रेंड्स। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला टिप्स है इस तरीके से साबुन से लेकर। तो फ्रेंड्स जब भी हम इस तरीके से बर्तन धोते हैं और इस तरीके से हम साबुन को यूज करते हैं तो हमें ये साबुन जो है पाँच दिन ही चलता है, पाँच दिन भी नहीं चलता है, ये बहुत जल्दी ही ख़त्म हो जाता है फ्रेंड्स। बहुत बड़े बड़े साबुन लाते हैं फिर भी बहुत जल्दी ही ख़त्म होता है। तो फ्रेंड्स हमें बार बार लाना पड़ता है। आप थोड़ा सा ध्यान दें इस पर, तो आप एक बार साबुन इस तरीके से रखेंगे आपको पंद्रह बीस दिन तक यही साबुन चलते रहेगा। वो कैसे, तो चलिए फ्रेंड्स आप लोग बने रहिए इस वीडियो में। तब तक के लिए हमारे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। तो यहाँ पे हमें करना क्या है, इस तरीके से पहले निकालना है साबुन को। तो बस इसे इस तरीके से निकालते हैं और निकालने के बाद जो है इसको डब्बे में रख देते हैं kitchen में। उसके बाद इसे बर्तन धोना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स आप कभी सोचे हैं इसमें साबुन रखने से कितना गलता है और कितना वेस्ट जब बर्बाद हो जाता है, जिससे कि हमें थोड़ा सा का काम रहता है और हमारे जूनर में बहुत सारे साबुन चिपक जाता है। तो बस हमें करना क्या है, इस तरीके से इसका जो कवर है उसको आधा ही काटना है और आधा नीचे रखना है। तो आप डब्बे में भी रख सकते हैं, नहीं तो फिर नीचे में भी आप कहीं पे भी इस तरीके से रख सकते हैं। आप डब्बे में रखते हैं तो आप इसमें क्या करें, हॉल कर दें दो चार, इस तरीके से कर देंगे और फिर यहाँ पे रखेंगे तो इसका जितना भी पानी होगा वो नीचे निकल जाएगा। जूनर तो आप दूसरी जगह रखें, साबुन पे कभी भी नहीं रखना चाहिए। अगला है इस तरीके से फ्रिज से लेकर, गर्मियाँ स्टार्ट हो गई है, फ्रिज का यूज बहुत ही होता है फ्रेंड्स और हमारे बिजली बिल जो है बहुत ही आता है। तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, थोड़ा सा समझदारी से काम लेना है। तो फ्रेंड्स आप देखे होंगे गर्मी में आप जो है फ्रिज में बहुत सारा बर्फ़ का पहाड़ जम जाता है। वो कैसे जमता है और क्यों जमता है फ्रेंड्स हम इस वीडियो में बताएंगे। फ्रेंड्स आप ज़रूर बताना हमारे वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। तो आप जब भी इस तरीके से फ्रीजर जो है यहाँ पे आप खोलते हैं तो गर्मी में इस तरीके से बर्फ़ इतना जम जाता है कि कभी-कभी तो हमारा दरवाज़ा भी यहाँ जो है इसमें लॉक होता है तो वो खुलता भी नहीं है क्योंकि वो बर्फ़ से लॉक हो जाता है।
तो फ्रेंड्स हमें करना क्या है, जो भी हम बर्फ़ इस तरीके से डालते हैं बर्फ़ जमने के लिए, और गर्मी में बर्फ़ का काम भी होता है। तो फ्रेंड्स आपको जल्दी काम है तो आप क्या करें, इस तरीके से बर्फ़ जब भी जमाते हैं तो आपको थोड़ा सा गुनगुना पानी लेना है और इसमें डाल देना है। तो फ्रेंड्स इससे आपकी बर्फ़ तो बहुत जल्दी जम जाएगी। और हाँ, जब भी आप इस तरीके से कटोरी में कोई भी कटोरी रखते हैं या कोई भी चीज़ रखते हैं या फिर जो हम बर्फ़ जमाने वाला स्टैंड है उसमें भी, तो जब हम निकालते हैं तो बर्फ़ जम जाता है, इतना कसकर इसमें चिपक भी जाता है जो कि ये छूटता भी नहीं है। इसे हमें थोड़ा देर के लिए इंतज़ार करना पड़ता है कि ये कब निकलेगा। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, थोड़ा सा सरसों का तेल लगा देना है नीचे, और कोई भी बर्तन रख रहे हैं उसमें, नहीं तो फिर आप बर्फ़ जमा रहे हैं उसमें तेल लगा कर रख दें, इससे आपके बर्फ़ कभी चिपकेगा नहीं, आराम से आप निकाल सकते हैं बाहर। अगला है इस तरीके से दाल से लेकर। अब दाल जब भी हम बनाते हैं इस तरीके से तो पहले तो इसे अच्छे पानी से, दो तीन पानी से इसे धो लें, क्योंकि जब भी हम मार्केट से लेकर आते हैं तो इसमें आप देखते हैं इसमें पाउडर बहुत तरह मिलावट होता है जिसे हमें धोकर ही खाना है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमें दो तीन पानी से पहले धो लेंगे और धोने के बाद ही दाल बनाएंगे। अगला है इस तरीके से जब भी हम दाल बनाते हैं कुकर में और अचानक से दाल हो या सब्जी हो या चावल हो, कुछ भी हम कुकर में बनाते हैं और जल्दी होता है सुबह का, या फिर हम इसमें खाना बनाने के लिए डाल दिए हैं, तो फ्रेंड्स क्या होता है ना, कभी-कभी सीटी सही से नहीं देता है और अंदर से जो है पानी सीटी के जहाँ सीटी देता है वहाँ से पानी बहुत ही निकलता है और बस गंदा हो जाता है, कुकर भी गंदा होता है और सीटी देने में भी दिक्कत होता है। तो फ्रेंड्स हमें उस समय करना क्या है, इस तरीके से आप थोड़ा सा सरसों का तेल लें, हाँ थोड़ा सा सरसों का तेल लेकर और यहाँ पे साइड में लगा दें जहाँ पे सीटी जहाँ से निकलता है। बस इस जगह आप थोड़ा सा दो बूंद सरसों का तेल डालेंगे, आपका जो ढक्कन है कुकर का, जो भी इधर उधर से पानी निकल रहा है, साइड में आप सरसों का तेल थोड़ा सा लगा देते हैं फ्रेंड्स, तो ना तो दाल आपका निकलेगा और ना ही अंदर से पानी निकलेगा, तो कुकर का ढक्कन भी ख़राब नहीं होगा और आराम से सीटी भी देगा। नहीं तो फिर इस तरीके से हम खाना बनाते हैं तो सीटी भी देर से देता है और फिर ये जो है पानी निकलने लगता है। तो ये छोटा सा टिप्स है बट बहुत ही काम का टिप्स है फ्रेंड्स। पूड़ी तलना बहुत ही आसान काम है फ्रेंड्स। तो बस इस तरीके से हमें काम को आसान बनाना है किस तरीके से, और बहुत सारी पूड़ी हम बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, इस तरीके से आप पूड़ी बनाकर और तवे पे थोड़ा सा गरम कर दें। अब ये पूड़ी तवा जो है उस पर हम हल्का सा गरम करेंगे दोनों साइड। इस तरीके से गरम कर कर हम रख दे देंगे एक पेपर में लपेट कर। तो फ्रेंड्स अभी आपको बच्चा खा रहा है और या फिर बाद में कोई खाने वाले हैं आधा घंटा बाद, वो बोल दिए अभी नहीं खाना, आधा घंटा बाद खाना है। तो फ्रेंड्स हमें आटा रखना पड़ता है। बस आप करें क्या, इस तरीके से पूरी को बेल कर तवे पे थोड़ा सा सेक लें। सेकने के बाद आप पेपर में इस तरीके से लपेट कर रख दें। अब जिस समय खाने का मन हो उस समय आप इस तरीके से तल कर दे सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छे से पूरी हमारा तला गया है और इसमें थोड़ा सा पूरी तलने में नमक डाल देते हैं तो आपका जो है पूरी कम तेल सोखेगा और कम तेल में बहुत सारी पूरी बना सकते हैं। अगला है फ्रेंड्स, इस तरीके से गले से गले में आ, सभी लोग इस तरीके से पहनते हैं और गर्मी में बहुत ही प्रॉब्लम होता है इसके पहनने से। अब ये जो है आप देख रहे हैं पीतल का जो लॉक होता है यहाँ पर लगाते हैं, वही गला पे जो गला के पास रहता है और इस तरीके से जो है बहुत ही खुजलाने लगता है या फिर गर्मी में जलन होने लगता है। इसके वजह से हम इसे खोल कर रख देते हैं, नहीं पहन पाते हैं। गर्मी में कितने लोगों को तो इतना परेशानी होता है कि गला में तो रखना भी पसंद नहीं करती है कितने लेडीज़। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आप एक वाइट टेप ले लें और इस तरीके से जहाँ पे भी ये पीतल का है ना वहाँ पे आप अच्छे से इसको कवर कर दें। आप इस तरीके से कवर कर देते हैं टेप से तो फ्रेंड्स पता भी नहीं चलेगा और आपका जो है कभी गिरने का डर भी नहीं रहेगा। आप कोई सा भी इस तरीके से पहन रहे हैं गोल्ड का तो आप इस तरीके से यहाँ पे डबल टे, टेप मार देते हैं वाइट वाला तो पता नहीं चलेगा और फिर आपके गले के पास कोई नुकसान भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स आज का टिप्स कैसा लगा, कल मिलती हूँ new tips न्यू है के साथ।